लिखिए पहला क्या लिखा हुआ है अप और तनांक हम पढ़ा रहे थे ना अप और तनांक दो प्रकार क्या होता है पहला को बोलते हैं निर्पेक्श अप और तनांक जिसको बोलते हैं अप सलूट रिफ्राटिव इंडेक्स आद दूसरा को क्या बोलते हैं शापेक्शिक अप और तनांक तो इसके बारे में सबसे पहले समझते हैं देखो, निर्पेक्ष अपोर्तनांक का मतलब क्या होता है? कि किसी माद्धियम का अपोर्तनांक हवा या निर्वात के सापेक्ष में. हावा या निर्वात के सापेक्ष में किसी भी माद्धियम का अपवर्तनांक हावा या निर्वात के सापेक्ष में अगर हम निकाल रहे हैं तब उसका नाम क्या होगा निर्पेक्ष होगा सापेच्छी किसको बोलेंगे तो इसको बोलेंगे किसी किसी माद्यम का आपवरतनांक किसी दूसरे माद्यम के सापेक्ष में किसी दूसरी माध्यम के सापेक्ष में अब दूसरा माध्यम में क्या लेना हवा तथा हवा या बोल सकते हैं हवा या निर्वात को छोड़ कर इसके अलावा कोई और दूसरा माध्यम लेना है अगर इसके सापेक्ष में बात कर लेंगे हवा या निर्वा तब क्या रह जाएगा निर्पेक्ष ना क्योंकि यहां पर क्या लिखा हुआ है निर्पेक्ष का मतलब किसी माध्यम का अपर्तनांग हावा या निर्वात के तो हावा या निर्वात के सापेक्षिम रहेगा तो निर्पेक्ष कहलाएगा अग किसी भी दूसरा माध्यम के सापेक्षिम अगर बात कर हम लिखते हैं जैसे दखोव अपवर्तनांक को अपने से लिखा जाता है घ्ट हम लिखते हैं से मईफ डबलू यहां length of इसको पढ़ले सबसे पहले w से क्या होता है water water मतलब पानी तो हम बोलेंगे पानी का पॉर्तनांग जो पहले है उसको पहले बोलेंगे मिउडबलू लिखा हुआ है ना तो बोलेंगे पानी का किसके साफेक्ष में हवा के साफेक्ष में एसे क्या है एर तो पानी का पॉर्तनांग हवा के साफेक्ष में के लिए रुगा अगर हम लिखे, इसको हम क्या लिखे ? अचलो हम समझेक है क्या लिखे ? बोले हैं, पानी का, किसके साभ एक्ष में ? अगर हम लिखे, mu W, G, W से water, G से, glass, G से glass, तो यह इसका मतलब क्या पड़ेंगे ? पानी का पृतनांक, कांच के साभ एक्ष में, पानी का परतनांग तो बता इसको क्या बोलोगे इसको क्या बोलोगे निर्पेक्ष के सापेक्ष निर्पेक्ष क्योंकि पानी का परतनांग किसके सापेक्ष में बोल रहे हो तो हवा के सापेक्ष में जब भी होता है तो क्या बोलते है उसको तो यह निर्पेक्ष फैल्लू ह गया कि निर्पेक्ष का लाएगा निर्पेक्ष तो हवा है जब बगल में कुछ नहीं है तो हवा है हवा अब नहीं है न Ishter नियर्वात है रेट हवा नीद उन भ और हवा में प्रकस का चल लगभग बाबर मांते हैं न देद हम रखना कि जब बघल में कुछ नहीं बोला गया है कुछ नहीं लिखा गूआ है तो अपने मन से क्या माल लेना है हवा या निरवात हवाया मियू डबलू लिखे म्यू डबलू एंद है इसको म्यू डबलू एजे लिख लें सब का मतलब एक क्य ने इसको क्या पढ़ेंगे पानी का अपॉर तर्णकर कुछ देह तो हवा के सबस में यहां पे तो एर लिख दिया तो फिर से व ही पढ़ेंगे पानी का अपॉर्टर नं । इसको क्या पॉमेंगे पानी का आप उर्तनांख हवा के क्या इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है वान अपॉन मुव ऐड़ा लू मिव। मुझे Felita करके लिखनात के इसको उल्टा करके लिकानना तौशन आपूइसके लिखेंगे तो इसको सिद्ध कर देखो क्या मिसको ऐसे लिख सकते हैं कि आफ वन बटता मिवेटा मुडवलूग जैसे मिवड़ू ऐसे लिखते हो नो मिव लुए तो इसका मतलब क्या पढ़ है इसको पानी का अप वर्तनांग अवा के इसाप एक्षा में तो क्या इसको ऐसे नहीं सकते पा केले सकते हैं म्यू डबनलू बटा तो यहां पर किया है में यूए डबलू त्हीओ कहलो सजद मीवड़ा इसको घर शोल परेंर ता मिऊ डविटाएगा तो क्या बन जाएगा भीमिवल बटा म्यूएं मिवलीअ सइयْ ने यह अगर ऐसे लिख सकते हैं तो बताओ मियू डभलू को क्या लिखे हैं तो मियू डबलू ब decides टो मियूड़ू लिख सकते हैं नहीं तो बरावर में कहले सकते हैं数 द लू यह तो bet you यही से नहीं सुरू हुआ था वही निलास में आया इसका मतलब जो हम लिखेंगे उसा लिखना सकते हैं तो इसमें कभी तुमको घूमाने का कोशिस करेगा तो आप अराम से घूम सकते हैं क्योंकि सब कुछ आपको बता दी किसका क्या मतलब एक लिखना चाहिए अकर इसे लि यハハी बोली बलाइग बोली एक two ग्रास का पॉर्टनांग पानी के सब क्षमें तो ग्लास का पोर तो आप नगत सकते सकते हैं आ committee यण Venus दवलू जी ऊल्टा करे लिखेंगे उल्टा अलगा क्या शोब एक सकते हैं वान आपोन मिय्यु दबलू आपटा मियू जी ग्या, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं मियू जी बटा मियू डबलू समझ मैंना बात और इसको फाइनल का न्क्लूजन दिया जाए तो फिर से क्या बंच गया मियू जी डबलू देखो सुरू यहीं से किये थे तो इस सब जो लिख रहे हैं उससाब एक चीज नहीं जी कि कोई अंतर है कोई अंतर नहीं है क्या समझ में आया तो दो चीज आपको बताए एक इसका मतलर दिवां में क्या घुजां आज कि बस निरवात या हा आके सापिक्ष में जब भी बात होगा निरफर्च होगा हावाय निरवात को छोड़के किसी और के सापिक्ष में बात हुआ सापिक्षिक होगा कंदेखो अब देखो थोड़ा-थोड़ा सा और important point अगर हम को ले कि हमागा पॉर्ट नंग कितना होगा है तो देखिए है जिए मिउ का परिभास्ता क्या करता है कि निरवात यह हव architect की च्चाल यह अमाध्या में अनुपात को तुर्लिभात प्रकास का चाल अमाध्य में प्रकास का चाल लिखते हैं हम किसका बात कर रहे हैं एर का तो हवा में प्रकास का चाल लगभग सीए के ब्रावर्ण होता है तो क्या लिखा जाएगा सी बटा असी सी तो एंसर कितना आया तो ध्यान भी रखना कि हवा का पॉर्तनांग कितना होता है वन होता है हवा का पॉर्तनांग कितना होता है आद तिन चार गोर वहलू बता रहे हैं उसको भी ध्यान रखना ग्लास का पूरतनांग काँच का लगभग एक दिसमलो 5 होता है कितना होता है एक दिसमलो 5 पानी का पूरतनांग एक दिसमलो तीन-तीन डाइमन्ड ही रहा हीडा हीडा कर पतुर्तनांग ए तो अरह हो चारद कर में एक सब् ». कि आपका लिखा हुआ होगा और कैम जिविर्ब कि कि वर फुनोंगे में पहला लिखे निर्पेक्ष अपॉर्टनांग में देखे निर्पेक्ष अपॉर्टनांग लिखेगा जब किसी माद्ध्यम का अपॉर्टनांग जब किसी माद्ध्यम का अपॉर्टनांग हवा या निर्वाद के सापेक्ष में निकाला जाता है जब किसी माद्यम का अपवर्तनांग हवाया निर्वात के साप्यक्ष में निकाला जाता है तो उसे जब किसी माद्यम का अपवर्तनांग हवाया निर्वात के साप्यक्ष में निकाला जाता है तो उसे निर्पेक्ष अपवर्तनांग कहते हैं तो उसे निड़ पेक्छा परत रांख कहते हैं जैसे में लिख लिजे जैसे में लिखिए मिउडबलू ए जैसे में लिखिए मिउडबलू ए और नीचे इस लाइन को लिखिए जो ब्रैकेट में है दूसरा लिखिए सापेक्छी का पॉर्टनांग सापेक्छी का पॉर्टनांग लिखिए जब किसी माद्धियम का पॉर्टनांग जब किसी माद्धियम का पॉर्टनांग किसी दूसरे माद्धियम के सापेक्छी में ब्रैकेट में लिखिए हवा तथा निर्वात को छोड़ कर ब्रैकेट बंद निकाला जाता है निकाला जाता है तो उसे सापेक्छी का पॉर्टनांग कहते हैं तो उसे सापेक्छी का पॉर्टनांग कहते हैं जैसे में लिख लिजिए जैसे में लिखिए मियू जी डबलू मियू जी डबलू मतलब क्या हुआ क्या पढ़ोगे इसको ग्लास का पॉर्टनांग पानी के सापेक्छी में अब इसको मैं से लिख सकते हैं ना लिखिए अबलूओे झाल झाल नीचे नोट करके इचारो कमान लिख लिजिए हवा का कितना याद रहो जाएगा हो गया ना हवा का वन पानी का 1.33 काच का लगभग एक दिसम लो पांच और हीडा का दू दिसम लो चाड़ दू कुछ चीज को याद रखना पड़ेगा जैसे यह डाटा है तो डाटा को याद ही न रखेंगे अब इसके बाद लिखिए तो हेडिंग डाले तो स्नेल का नियम उसी को समझने के लिए न हमको आप और तनांग पढ़ना पड़ा तब फिर से बार देखते हैं कि स्नेल का नियम में क्या बात है अप अपरतन का दूसरा नियम ही क्या कहलाता है स्नेल का नियम समझ गया तो अपरतनांग का 90% सवाल तुम बना देगा करें अप अपरतनांग की नियम को अगर समझे भी डंग सेजिसको असले का नियम कह रहे हैं तो अपरतनांग से संबनीink बन जाएगा दस पर जी से दो बचेगा तो उसमें थोड़ा और आगे पढ़ाएंगे उससे सवाल बनेगा तो सबसे इंपर्टेंट क्या है से मिल्का नियम तो उसको अच्छे से समझना है ठीक है लिखिए अच्छे नियम लिखिए डैस दिजिए एक वर्णिये प्रकास के लिए एक वर्णिये प्रकास का मतलग एक रंग का प्रकास स्वेथ प्रकास के लिए नहीं बोल रहे हैं हम स्वेथ प्रकास में कितना रंग साथ रंग तो एक रंग के लिए के वल होता है आपको बताया थे साथ पिछला क्लास में कि स्वेथ प्रकास के लिए मानने है कि स्वेथ प्रकास के लिए एक वर्णिये प्रकास के लिए स्वेथ प्रकास के लिए मानने नहीं है क्योंकि उसमें साथ रंग है साथ अलग अलग कोन पर मुर्ता है तो आर कौन साले हम फंस जाते हैं इसलिए हम उसको लगा नहीं सकते बहुत अच्छे आग वर्णिये प्रकास के लिए आपतन कोन की जया ब्रेकेट में लिको साइन आई तथा अपवर्तन कोन की जया ब्रेकेट में साइन आड एक वर्णिये प्रकास के लिए आपतन कोन की जया तथा अपवर्तन कोन की जया का अनुपात का अनुपात किसी भी दो माध्यम के लिए एक नियतांक होता है। अब इसको मापको बूर्ट पर समझा रहे हैं इसको थ्वास अध्यान से समझ लीजिए इधर माल लीजिए कि वीडल माध्यम है इधर क्या माल लेते हैं वीडल माध्यम है और इधर क्या माल लेते हैं सघन माध्यम है वीडल सघन समझते हैं ना यह अभी लम होता है और इसका कि अंत्राप्रिस्ट अंत्राप्रिस्ट बोले तो एक सत्व है जो दो माध्यम को बाट रहा है इसके उपर इसके नीचे सगन माध्यम है अब सपोज कीजिए कि प्रकास इधर से आ माल लेते हैं कि प्रकास ऐसे आ रहा है ति प्रकास को काइदे सा चलना चाहिए तहां कैसे सीधा लेकिन सीधा जाएगा प्रकास जब विर्यल से सघंज आता तो किधर मुरता है अभिलम की और यह जितना कोन अभिलम से बनाया बना के आया उसको आपतन कॉन आई जितना कुन से मुड़ा यह किस बात पनिरिभड करेगा इसको क्या बोलेंगे विचलन कौन इसको क्या बोलेंगे तो इसमें विचलन कितना हुआ या आर कामान कितना होगा यह किस बात पनिरिभड करेगा तो यह इस बात पनिरिभड करेगा कि सगन माध्धेम का अपवर्तनांग कितना है अब पानी में यहां से गया है और नीचे फिर बोल दें कांच है तो कांच में यहीं से जाएगा की इधर से जाएगा की इधर से जाएगा po problem कितना होगा किस्वागंग किओ अपरतनांग कितना है माधेम माध्य। जादा होगा च्टना ज्यादा एंगल से मुरेगा उतना ज्याद customize घृपक्या किशोन माधयम कैप only आ पर अचैन अपरतनी फृआ ंपर किस पर है आप इसको समझना अश्नेल का लिए अगर व कब नियं जो आपको बताया गया तो आपको तो क्या बताया कि आप तो कुं कि जया हॉप वर्टन कुन कि जया का अनुपाद किसी भी-18 की लिए एक यह तांग उता है लेकिन वह एस्ट्रेटमेंट है लिखने का तरीका कुछ अलग है यह समाल लोगी विर्यल मादेम को परतना कितना मा लेते हैं we won a 7 माद अगिटना मलेते हैं मिटू ठीक बाते दो मादें दोनो पर टॉन अपर तर्णा कुछा होगा न तो इसका कितना मल ये इसका कितना मल ये अबसनेल का नियम लिखना कैसे सो समझो जीधर का अप्वर रिद अंग लेना उदर का कॉल लेना साथ में गुना करना साइं क साथ कर से लिखेंगे मिवान साइना ओर जैलिए मुवन साइन आ बीच में बड़ाबर। तीक आउसके बाद दूस्रा मात दे में चला वाथ इधर कम और तनांग मुटू यदर का कौन तो क्या लिखेंगे कि मिटू साइन आब इत दोनों का मान बराबर होगा कारण समझो आर कंजादे है कि आई जादे है आई और आर दिख रहा न कौन है तो आई जादे है कि आर जादे है अगर आई का मान जादे है तो इसका अपवर्तनांग कम होगा देख लो यह वीरल माद्दे में की नहीं है तब वीरल माद्दे में तो अपवर्तनांग कम तो कौन जादे समझ रही है समझ रहो अगर एक कम है तो दूसर का जादे होना चीए थो तम ना गुणा करेंगे तो इसके बलाबर आ चीए इधर देखो मीटो़ जादे की कम तो R का महान वह उन्हार में इत आध था थो दूसरका एक कम है तो दूसरका तमने डूनों को गुञा करने कंता बढाबर आसकता है समझारा है Abio arka man जितना कम होगा उतना ज्यादा में 2 होगा इस जितना इसको घटाएंगा उतना इस बढ़ेगा उतलों को ना इता एव। नहीं संस्छी है तो एत अब तुम जो लिके हो उसको समझो вся लिक थे कि और कोने कि आपतन कोन की आपवर्तन कोन की साइन्र को निचले है इधर लिखा मिव टू बड़ा बता ma2 इस माध्यम का पूर्तनांक है lucky a fixed value अब इसको बLYघ अ भागा देंगे तो फुक डायगा कि नहीं आएगा को नियतांक यह नियतांग बोला Musk is का लिखा जाता है कूछ लिखने का तरीका कुछ तुम को धहान में प्रश्राय लिखते कैसे हैं जीधर का पूर्तना उदlo का उदは कूर जीधर का अप३ रगा लिखने काती एक ऐसे लिखोगे कभी गलत नहीं होगा इसको याद करोगे फंस जाओगे नीचे वहला को याद करोगे फंस जाओगे ठीक है इसको पेले लिखो को देखो इसमें सवाल के से तुमको बना के देगा ऐसे फोर्टो बना देगा यहां पिर देगा कि ये कौन मालो साठ डिग्री है ठीक इधर का पॉरतनांग हावा म центр हावा में कितना रेग Users परदोंन पता ए अधर माले दिए पानी है आभालो का पॉलतनांग कितना है एक दिसंव लो ती बताव मुड़ेगा ना ऐसे इसको जना चाहिए था सीधा लेकिन मुड़ेगा बोले कि आर कामान बताई कितना होगा बताव इसको सन में आर कामान बताई कितना होगा झाल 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 झा की अफं पुडिए थांडर है परकाश एक माधियम से दूसरा मांधर में गया न तो अगरब वाटन कानीयम लगेगा और अपॉर्टन गजसानी्व छेल का नियम है आझ सेलिका नयम ही एंगल और आप अपकानी देता है UN directly हम क्या लिखेंगे सनेल के नियम से छनेल के नियम से तो क्या लिखाएगा मियू ए जीदर का परतना खुदर का तब मियू ए साइन साथ अब बढबर मियू डबलू साइन और हो गया अभी लिखना सिखाए थे ना सोठाज अब इसमें मान पूट करो तो मीन कोच्ऒ गितना वन हो गया अगर सल टो गलुफ समीन कहा जायगा को नीचे ता स्वाइन अरवर कितने हो गया रूट थिरी बटा दूद्र समलों छोचो बोलू तो आरवर कितना हो जाएगा अब रहर रहा साइन इन वर्स है रूट थी री आप अमें डूदू संब लो छो अमालो की ऑप्सन में इसा नहीं है आप्सन में अंगल डिरेक्ट दिया है कि आर का मान कितना होगा तो हम अंदाजा लगा सकते हैं अंदाजा किसे लगाएंगे आप रहे बरावर सायन इंवर्स रूट तरी कितना होता है एक क्षांग साथ तिन दू आप बटा में डूद दूद समर्डो चो इसको भागा देखे तो देख सकते हैं कितना है हम देख लेते एक बब एकद सम्लोई 7,3,2 अब भागा 2.,6,6 देखो 0,5 है कितना आ रहा है 0,6,5 sin inverse के साथ ना sin sin inverse 0,2,6 बताओ sin inverse 0,2,5 का value सां इन थिसक तिना होताई एक बड़ाद दू एक बड़ाद दू का मतलब जीश्मलो तो यहां से अगर मोले कि लोग 30 degree हो गाना साइन तीस का वैलो कितना है जैसे साइन थीटा बड़ाबर अगर जी दो समलोग पांच है तो थीटा अब डावर क्या हो जाएगा साइन इन बर्स जी दो समलोग पांच है इसका आमान कितना होता है यह बोल रहे है साइं इन्भर्स का मतलब उल्टा लेकर जा रहे हैं ठीक है एंगल पचार रहे हैं जिसे साइं थुटा का हमान इतना है तो थृटा अबर तो रगाओ जागा सानी इतना तो साइं थीटा का मान घथू अपांच की तना आघू सनु नो पना तो धू ता का विलुव नो कितना जीड़नों चौपाच है तक जीड़नों पाँच से ज्याद है कि नहीं है यह दिफर चरहा कि तीस से ज़ादे होगा तीस से जादे होगा एंशाइन पिंतालिस कितना होता है सोवन भाई रूट तो तो रूट तो का मतलब उसलिटार इसका बागा देगा तो लगभागवके तना कर ऐगाव एग बागा क्समेश हएक चार एक भागा एक देज समलों-चार-एक-चार जी संननों-साथ कितना रहा जीजु सब्साइज arts इन Gso es our nerede कितना है कि यह था पर यह कि हृई क्या पताश चड़ रहा है कि 30 से जादे अपने 48 से कम तो लगभग bize आप इसको छेक करते हैं एक स्क्रिकलेटर इसनेटिक क्लकुलेटर देख जांता तुम लोग है पी है यंन त है मेरे पास भी लगता नहीं है वो डाउनलूड करना पड़ेगा प्लेस्टोर से सब कुछ डाउनलूड करते हो नौ साइन्टीफिक कैलकूलेटर भी एक आता है उसको डाउनलूड करो कुसमें सब वहलू निकलता है साइन को सब का तो इसका वहलू लगभग कितना आएगा सब्सक्राइब को मिलेगा क्या समझ में आया बात अरे बोलू तो इसको आप नोट कीजिए इसको लिखिए इसको लिखिए जो तीरिट्रिकल पोर्शन है ना पहले जो कॉंसेप्ट है कॉंसेप्ट ले देते हैं उसके बाद आपको सवाल एक तरब से पुरा कराएंगे अस्टार्टिंग से तो सब फिर से रिभाईज हो जाएगा सवाल के साथ तो इसका आगला जो टोपिक हम को पढ़ना है उसका नाम है प्रकास का पुर्ण आंत्रिक प्रावर्तन हेडिंग डालिए प्रकास का पुर्ण आंत्रिक प्रावर्तन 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 इसको अगला क्लास में है ठीक है इतना पढ़ के आई है इतना पढ़ के आई है